नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मौशमी स्टन पर तो चलिए आज बनाते हैं बनाना नट पंच जो बहुत स्वादिस्ट और हिल्दी है बनाना नट पंच बनाने के लिए हमें आधा लीटर, ठंडा दूद, दो केले, कुछ मुंगफली, थोरा सा काजू, कुछ पिस्ता बदाम, कुछ अखरोड और तीन से चार चमच मधू चाहिए पहले हम केले के चिलकी को उतार लेंगे और छोटे-छोटे टुकरो में काट लेंगे मैंने केले को छोटे-छोटे टुकरो में इसलिए काटा है ताकि ब्लैंडिंग के टाइम यह अच्छे से ब्लैंड हो सके अब हम एक ब्लैंडिंग जार पर केले के टुकरे काजू, अक्रोट, मुंगफली, पिस्ता और दूर डाल देंगे हम मधु को भी एक ही साथ डाल देंगे, हमने यहाँ पर चीनी नहीं डाला क्योंकि केला वैसे ही बहुत ही मीठा होता है यह अच्छे से ब्लैंड हो चुका है, अभी हम ग्लास में इनको डालेंगे हम काजू और पिस्ता के टुकरे थोड़ा से इलाइची पाउडर और मधु से गार्निश करेंगे हमारा यह यम्मी बनाना नट पंच रेड़ी हो चुका है बच्चे इसे बहुत पसंद करेंगे दोस्तो अगर मेरे रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो लाइक शियर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा प्रण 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 अज़ हो चाईब करेंगे